मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी नव ज्ञान ज्योतिष चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में जानकारी देंगे वृषभ राशि वालों के विषय में और कुंभ राशि वालों के विषय में। जो मैं बता रहा हूं यह आप अपने चंद्र राशि के अनुसार राशिफल समझिए। अगर आपको अपनी चंद्र राशि नहीं पता है तो आप अपने प्रचलित नाम राशि के अनुसार भी इस राशिफल को देख सकते हो। तो वृषभ राशि और कुंभ राशि दोनों के लिए ही करोड़पति बनने का योग इस वर्ष 2023, 24 और 25 में बना हुआ है। तो सबसे पहले बात कर लेंगे वृषभ राशि वालों के विषय में। दसम भाव में शनि जा रहे हैं, ये शश नाम का राजयोग बनाएंगे और जब ये राजयोग बनाएंगे तो उन व्यक्तियों के लिए बहुत ही ज़्यादा सुख सुखदपूर्ण समय शुरू हो जाएगा। जो लोग नौकरी के लिए प्रयासरत थे, नौकरी उनकी नहीं लग पा रही थी, तो उनको नई नौकरी मिलेगी। और अगर आप पहले से नौकरी में हो तो प्रमोशन के, सैलरी इंक्रीमेंट के आपके चांसेस यहाँ से बढ़ना शुरू हो जाएंगे। ये सब रिजल्ट आपको मिलेंगे। दसम भाव हमारे मान सम्मान का होता है और लग्न हमारे मान सम्मान का होता है, तो इसलिए इस समय मान सम्मान भी आपको भारी मात्रा में देखने को मिलेगा। भाग्येश अपने स्थान से द्वितीय जा रहे हैं, इसका मतलब ये रहा कि भाग्य में बहुत ज़बरदस्त तरीके से उछाल आपको देखने को मिलेगा, भाग्य बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। उधर गुरुदेव जो अष्टमेश हैं ये बैठ जाएंगे विपरीत योग बना करके, बारहवें स्थान में मित्र के घर में बैठ जाएंगे। शुरुआत में हो सकता है दो तीन महीने गुरु बहुत अच्छा रिजल्ट ना दे पाएँ, क्योंकि डिग्री वाइज ये काफ़ी कमज़ोर रहेंगे। लेकिन आने वाले समय में वर्ष 2023 में भूमि, भवन, मकान यदि आप प्रॉपर्टी किसी भी प्रकार की परचेज करना चाहते हो तो समय बहुत शानदार शुरू हो जाएगा। उधर अक्टूबर माह से राहु राशि परिवर्तन करके आ जाएंगे एकादश भाव में। जब लाभ भाव में राहु आ जाएंगे तो आपकी मुराद ये सभी प्रकार की पूरी कर देंगे। पैसे से संबंधित यदि किसी भी प्रकार की आपकी कोई भी दिक्कत है वह जड़ से समाप्त कर देंगे। राहु ग्यारहवें भाव में बैठेंगे, शत्रु राशि में जरूर बैठे हैं, लेकिन ये ध्यान रखिएगा एकादश भाव में राहु या केतु जब भी गोचर करते हैं तो व्यक्ति को धुआंधार पैसा देते हैं। चाहे आप नौकरी कर रहे हो या व्यापार कर रहे हो, अचानक से बड़े बड़े लाभ समय समय पे आपको देखने को मिलते रहेंगे। ग्यारहवां भाव हमारे बड़े चाचा ताऊ का होता है, उनसे रिश्तों में आपको अनबन होते हुए भी दिखाई पड़ेगी, लेकिन पैसे के लिए, धन के लिए महाभाग्यशाली राशि रहेगी यह वृषभ 2023, 2024 और 2025 में।
उधर गुरुदेव की कृपा से जो लोग विदेश जाना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा समय शुरू हो जाएगा। आप यात्राएं कर सकते हैं। विदेश में यदि आपका वीजा वगैरह नहीं लग रहा था तो वह समस्या आपकी दूर होगी। अगर घूमने फिरने जाना चाहते हैं तो वह भी दिक्कत आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन थोड़ा माइनस पॉइंट ये दिख रहा है कि शत्रु आपके बढ़ेंगे, तो आपसे जो लोग ईर्ष्या रखते हैं, जलते हैं, उनसे आप थोड़ा सतर्क रहिएगा। बाकी खूब धन आएगा लगभग इन ढाई तीन वर्षों तक। तो आज मैं सिर्फ धन की बात कर रहा हूं, तो महाभाग्यशाली राशि रहेगी वृषभ। अगली राशि की यदि बात करें तो अगली राशि रहेगी कुंभ। कुंभ राशि वालों के लिए भी करोड़पति बनने के योग दिखाई पड़ रहे हैं वर्ष 2023, 24 और 25 में। ये मैंने क्यों लिखा है? ये इसलिए लिखा है, बेशक आपके ऊपर शनि की साढ़े साती जरूर चल रही है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा लग्नेश हैं आपके शनि महाराज और अपनी ही राशि में बैठे हैं। धुआंधार पैसा आएगा, कार्य क्षेत्र में कहीं ना कहीं आपके वृद्धि तो होगी ही होगी, मान सम्मान बहुत आपको मिलेगा, ऊंचाइयां बहुत ज़्यादा मिलेंगी। खर्च स्थान से द्वितीय बैठे हैं, इसका मतलब यह रहा द्वितीय स्थान आपका जागृत होगा, पैसा खूब आएगा। इसके अलावा इच्छा पूर्ति का जो भाव है आपकी कुंडली में, उसके मालिक बन जाते हैं गुरुदेव। मूल त्रिकोण राशि पर ये 22 अप्रैल से दृष्टि डालने लगेंगे और जब ये यहाँ पे दृष्टि डालेंगे तो आपकी सभी मुरादें शनिदेव और गुरुदेव दोनों ग्रह पूरी कर देंगे। और उसमें सोने पे सुहागा वाली बात यह होगी कि अक्टूबर के महीने में राहु राशि परिवर्तन करके आ जाएंगे आपके धन स्थान में। राहु या केतु का गोचर जब भी धन स्थान में या आय स्थान में, तीसरे स्थान में या छठे स्थान में होता है, पैसे के मामले में बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। कहीं निवेश कर रखा है तो अचानक से शेयर सट्टा लॉटरी जैसा धन का लाभ आपको होगा, और अगर नहीं भी कर रखा है तो यह समझ लीजिए कि धन के विषय में ये तीन साल आपके लिए गोल्डन पीरियड रहेगा। वैसे विस्तार पूर्वक राशिफल मैं 2023 का भी बना चुका हूं और शनि राशि परिवर्तन का भी बना चुका हूं, एंड स्क्रीन में मैं लगा दूंगा, आप देख सकते हैं। लेकिन पैसे के लिए वृषभ राशि और कुंभ राशि महाभाग्यशाली रहेगी वर्ष 2023 में, 2024 में, 2025 में। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, सार्वजनिक प्रश्न है कमेंट करिएगा, मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।